जय हिंद साथियों, welcome to crazy GkTrick. दोस्तों आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट Current Affairs आप सभी के सामने रहा। हाल ही में दिसंबर के महीने के लिए यूएनएससी की अध्यक्षता किस देश ने ग्रहण की है? Which country has assumed the chairmanship of UNSC for the month of December? तो फ्रेंड्स, भारत ने इसकी अध्यक्षता ग्रहण की है यूएनएससी की। सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को समझते हैं, बहुत ध्यान से सुनते जाइए हर एक पॉइंट को। दोस्तों भारत ने दिसंबर महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की है। भारत एक महीने के लिए यूएनएससी का अध्यक्ष होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारत यूएनएससी का अस्थायी सदस्य है। दो साल का कार्यकाल भारत का 31 दिसंबर 2022 यानी इसी महीने ये समाप्त होने वाला है। तो भारत इसका कब अस्थायी सदस्य बना था? तो भारत 1 जनवरी 2021 को, कब? भारत 1 जनवरी 2021 को यूएनएससी का अस्थायी सदस्य बना था। दो साल के कार्यकाल के दौरान दूसरी बार यूएनएससी का अध्यक्ष बन रहा है भारत। इसके पहले कब भारत अध्यक्ष बना था? अगस्त 2021 में। कब? अगस्त 2021 में भारत इसका अध्यक्ष बना था। दोस्तों भारत अब तक, अब तक भारत कितनी बार यूएनएससी का टेम्पररी सदस्य बना है? तो 8 बार ये भारत सदस्य बन चुका है। 1967, 1950, 1972, इन सभी ईयर्स में भारत क्या है, अस्थायी सदस्य बना था। अब देखिए, आप पे यूएनएससी की बार-बार मैं बात कर रहा हूं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, आपसे पूछा जा सकता है। यूएनएससी का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। इसमें कितने टोटल मेंबर होते हैं? तो इसमें टोटल 15 मेंबर होते हैं, 5 परमानेंट मेंबर होते हैं और 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। तो परमानेंट कभी चेंज नहीं होते हैं। इसमें चीन, अमेरिका, फ्रांस, रूस और यूके है। तो आपको याद रखना है, कार में बॉयफ्रेंड, कार में बॉयफ्रेंड, मैंने आपको बताया था इन 5 देशों के पास वीटो पावर होता है। ये परमानेंट सदस्य है। बहुत सारे देश मांग करते हैं कि भारत भी इसका सदस्य बन जाए, परमानेंट सदस्य बन जाए, और भारत को बनना भी चाहिए क्योंकि दुनिया के जितने भी देश हैं, भारत बहुत सारे देशों से आगे है और दुनिया को लीड कर रहा है हमारा भारत। दोस्तों जो 10 अस्थायी सदस्य होते हैं उनका जो कार्यकाल, उनका जो टर्म होता है केवल 2 साल का होता है। प्रेजेंट में अगर आपसे पूछा जाए यूनाइटेड नेशन में टोटल कितने सदस्य हैं तो 193 कंट्री हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे आखिरी सदस्य कौन जुड़ा यूएन में, तो ये था दक्षिणी सूडान यानी साउथ सूडान। साथ ही यहाँ पे यूनाइटेड नेशन की भी बात करेंगे तो यूनाइटेड नेशन के यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये महानिदेशक है, ये है एंटोनियो गुटेरेस।
हेडक्वार्टर कहां पर है? तो आप याद रखिएगा यूएसए में है, न्यूयॉर्क में है। देखिए यहाँ पे जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस बोली जाती हैं वो है अंग्रेजी, रूसी, फ्रेंच, अरबी, चीनी और स्पेनिश। यहाँ का जो आदर्श वाक्य है peace, dignity and equality on a healthy planet. ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप याद रखिएगा। साथियों, आप पढ़ रहे हैं Daily Current Affairs और मैं हूं Raja Gupta। मैं आपको पढ़ा रहा हूं 3 December 2022 के इंपॉर्टेंट current affairs, जो कि भारत के सब एग्जाम्स के लिए रामबाण है। अभी एसएससी का पेपर हो रहा है तो केवल current affairs ही नहीं, स्टैटिक जीके भी जो आप यहाँ पर मैं सारी चीजें कवर करा रहा हूं, तो ये कंप्लीट पैकेज है। हर एग्जाम में आप देखेंगे कि हमारे current affairs से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, आप पेपर उठा करके देख सकते हैं। दोस्तों, आखिरी में आपका स्पेशल स्टैटिक जीके का लास्ट में रिवीजन भी होता है, एक टॉपिक को हम डेली डिस्कस करते हैं। Daily Current Affairs का टेस्ट भी होता है जो भी आप पढ़ते हैं। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। हाल ही में पहला तटीय सुरक्षा सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर किया गया है? Where has the first coastal security conference been inaugurated? तो पहला तटीय सुरक्षा सम्मेलन हाल ही में चेन्नई में आयोजित किया गया। कहां पर? चेन्नई में इसका उद्घाटन किया गया। याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दोस्तों, भारत के हाल ही में डिफेंस सेक्रेटरी बनाए गए हैं, इनका नाम है गिरिधर अरमाने। क्या नाम है? गिरिधर अरमाने। तो कब हुआ है ये? 1 दिसंबर को हुआ है चेन्नई में। कहां पर? कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव में भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा इसे आयोजित किया गया था तटीय सुरक्षा सम्मेलन। दोस्तों, इस सम्मेलन में कौन-कौन से देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं? तो उसमें भारत तो है ही, भारत का यहां पर देखिए मालदीव भी है, श्रीलंका भी है और भारत के साथ मॉरिशस भी है। ये सारे भाग ले रहे हैं। इस सम्मेलन का जो विषय है, सब्जेक्ट है, वो है collaborative efforts for coastal security. दोस्तों, कोस्ट की सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि जो टेररिस्ट अटैक होते हैं कोस्ट से होते हैं। आप लैंड में तो आसानी से जो ज़मीनी स्थल होता है वहां पर तो आप कवरेज कर लेते हैं, ले-, लेकिन जो तट होता है वहां से टेररिस्ट अटैक कर सकते हैं। तो कोस्ट की सिक्योरिटी करना बहुत ज़रूरी है। अब यहां पर मैं आपको समझाता हूं कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन, जिसे हम बोलते हैं कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस, ये क्या है। दोस्तों, 2011 में इसकी स्थापना की गई कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस की। भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच में त्रिपक्षीय समुद्री सहयोग एक सिस्टम बनाया गया और मार्च 2022 में मॉरिशस भी इसमें शामिल हो गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका सेक्रेटरिएट कहां पर है, तो यह है कोलंबो श्रीलंका में।
क्या-क्या मकसद है इस कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस का? तो सबसे पहला है ओशन की सिक्योरिटी, सेकंड टेररिज्म को फाइट करना, थर्ड जो इलीगल ट्रेड होता है, जो अवैध व्यापार होता है उसको रोकना। क्लियर है? ये इसका उद्देश्य है कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस का। दोस्तों यहाँ पर मेरे पास अभी कल का ही रिजल्ट है, तो इस प्रकार से आपका रिजल्ट बनता है। कल मैंने यही रिजल्ट डिक्लेयर किया था, अभी मेरे पास रिजल्ट नहीं आया, कल आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। तो थर्टी नवंबर के टॉपर हैं। अगर आपको इस क्विज में पार्टिसिपेट करना है तो आपको daily current affairs का टेस्ट देना होगा। कहां पर? Crazy GkTrick application पर। इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा। वहां पर आपको मिलेगा video, PDF and quiz, everything in one platform. चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न। हाल ही में सुदर्शन चक्र कोर द्वारा एक अभ्यास किया गया, सुदर्शन प्रहार, किस राज्य में हाल ही में आयोजित किया गया है? तो हाल ही में ये जो अभ्यास है राजस्थान राज्य में आयोजित किया गया। सुदर्शन प्रहार कहां पर हुआ है? राजस्थान राज्य में हुआ है। किसके द्वारा किया गया? हमारी इंडियन आर्मी, भारतीय सेना के द्वारा सुदर्शन चक्र कोर राजस्थान के रेगिस्तान में इस अभ्यास सुदर्शन प्रहार को किया गया है। देखिए दक्षिण कमान के जो general officer commanding in chief हैं ये हैं लेफ्टिनेंट जनरल ए के सिंह, ये इन्होंने इसको लीड किया है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा भारतीय सेना के बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स। तो भारतीय सेना का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? It is situated in New Delhi. और देखिए जो भारत के प्रेसिडेंट होते हैं वो थल सेना के कमांडर इन चीफ होते हैं, भारत की तीनों सेनाओं को लीड करते हैं। दोस्तों प्रेजेंट में सेना अध्यक्ष कौन है? मनोज पांडे जी हैं, उनतीसवें सेना अध्यक्ष हैं। और उपाध्यक्ष कौन है? बी एस राजू। कौन है? B S Raju. सेना अध्यक्ष मनोज पांडे और बी एस राजू उपाध्यक्ष हैं। दोस्तों भारतीय सेना में छह ऑपरेशनल कमांड है और एक ट्रेनिंग कमांड जहां पर ट्रेनिंग होती है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, हर साल भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है। कब? पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। तो यहां पर आप देखिए, एक तरफ आपको कमान देखने को मिलेगा, एक तरफ आपको हेडक्वार्टर। तो पश्चिमी कमान यानी वेस्ट कमान चंडी मंदिर हरियाणा में है। जो ईस्ट कमान है कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। साउथ कमान जो है पुणे महाराष्ट्र में है। जो नॉर्थ कमान है उधमपुर जम्मू में है। जो मध्य कमान है ये यूपी में है, लखनऊ में है। और दक्षिण पश्चिम कमान जयपुर राजस्थान में है। और सेना का जो प्रशिक्षण कमान जहां पर ट्रेनिंग दी जाती है वो शिमला हिमाचल प्रदेश में है। आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं और आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको पीडीएफ तो मिल ही जाता है।
चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। हाल ही में आईडीएफसी एएमसी का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो आईडीएफसी एएमसी का नाम हो गया है बंधन म्यूचुअल फंड। क्या नाम हो गया इसका? आईडीएफसी एएमसी का नाम बदलकर बंधन म्यूचुअल फंड कर दिया गया है। दोस्तों IDFC asset management company limited का नाम बदला गया है, आईडीएफसी का नाम बदला गया है और ये सेबी के द्वारा, सेबी के द्वारा आईडीएफसी एएमसी में स्वामित्व में परिवर्तन को मंजूरी देने के बाद किया गया है। यदि आपसे पूछा जाए कि आईडीएफसी का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फाइनेंस कंपनी। दोस्तों बंधन बैंक के बारे में यहाँ पर आपको बताऊंगा। तो बंधन बैंक जो है पहले एक एनजीओ के रूप में स्थापित हुआ था, बाद में ये माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में चेंज हो गया और 2015 में एक निजी क्षेत्र के बैंक में परिवर्तित हो गया। दोस्तों बैंक का हेडक्वार्टर कोलकाता में है। हाल ही में मैंने आपको बताया था कि बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, वो है सौरभ गांगुली। साथियों इसके एमडी एंड सीईओ हैं चंद्रशेखर घोष। क्या नाम है इनका? चंद्रशेखर घोष इनका नाम है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में मिस अर्थ वाटर 2022 का खिताब किसने जीता है? तो ये अवार्ड जीता है नदीन अय्यूब ने। नदीन अय्यूब बनी है मिस अर्थ वाटर 2022। दोस्तों ये 27 इयर्स की हैं और किस देश को बिलोंग करती हैं? फिलिस्तीन। तो ये फिलिस्तीन की हैं और नदीन अय्यूब ऐसी पहली महिला है जिन्होंने सौंदर्य प्रतियोगिता में फिलिस्तीन को रिप्रेजेंट किया है। इसका आयोजन मैं आपको बता देता हूं कहां पर हुआ है। फिलीपींस की कैपिटल मनीला में इसका आयोजन किया गया और ये इवेंट 2001 में शुरू हुआ था। दोस्तों चार मुख्य अंतर्राष्ट्रीय सौंदर्य प्रतियोगिताओं में से एक आपको मैंने बताया है, उसमें चार कैटेगरी है। पहला मिस अर्थ, दूसरा मिस फायर, तीसरा मिस वाटर और चौथा है मिस एयर। तो चार यहाँ पर कैटेगरी हैं, Miss Earth, Miss Fire, Miss Water और मिस एयर। तो मिस वाटर तो मैंने आपको बताया नदीन अय्यूब हैं, मिस अर्थ हैं कोरिया की मीना सू, मीना सू चोई और मिस फायर है कोलंबिया की एंड्रिया एगुइलेरा और मिस एयर है ऑस्ट्रेलिया की शेरडॉन मोर्टलॉक। तो ये नाम आप याद रखिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए एक हमारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर अगर हम daily current affairs कैसे याद करें, तो मैं उन स्टूडेंट्स को बोलूंगा कि आप गाइड कीजिए जो रेगुलर फॉलो कर रहे हैं। जो रेगुलर फॉलो करता है तो उसे कठिन से कठिन नाम भी याद हो जाता होगा, क्योंकि एक दूसरे से हर चीज लिंक होती है। तो ये राज है, अगर आप डेली फॉलो करते हो, पूरा लेक्चर ध्यान से सुनते हो, नोट्स बनाते हो, फिर देखो विस्फोट कैसे होता है।
दोस्तों यहाँ पर हम भारत की तरफ से जो मिस यूनिवर्स हैं, मिस वर्ल्ड विनर्स हैं, उसे भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली मिस यूनिवर्स भारत की तरफ से सुष्मिता सेन थी 1994 में, सेकंड लारा दत्ता थी और थर्ड हाल ही में हरनाज संधू बनी है 2021 में। मिस वर्ल्ड विनर्स की बात करेंगे तो सबसे पहली महिला रीता फारिया है, सेकंड नंबर पे ऐश्वर्या राय है, थर्ड नंबर पे डायना हेडन है, फोर्थ पे युक्ता मुखी है और फिफ्थ पे है प्रियंका चोपड़ा। अभी हाल ही में मानुषी छिल्लर मिस वर्ल्ड बनी है भारत के लिए। चलिए यहाँ पर नॉलेज फैक्ट्री की बात करेंगे, 2022 की महत्वपूर्ण नियुक्तियों को डिस्कस करेंगे। हाल ही में हॉकी इंडिया के अध्यक्ष बनाए गए दिलीप टिर्की, आईसीएमआर के महानिदेशक बनाए गए डॉक्टर राजीव बहल, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष बने कल्याण चौबे, संसद टीवी के सीईओ हैं उत्पल कुमार सिंह, नए वाणिज्य सचिव हैं सुनील बर्थवाल, मैंने आपको बताया था। इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के 32वें प्रमुख बनाए गए अनीश दयाल सिंह, सीआरपीएफ के महानिदेशक बनाए गए सुजय लाल थाउसेन, भारतीय जहाज रानी निगम के अध्यक्ष बनाए गए कैप्टन विनेश कुमार त्यागी। आप लोग कमेंट बॉक्स पे बताना जो एसएससी का पेपर दे रहे हैं और भी भारत में जितने पेपर हो रहे हैं, कमेंट बॉक्स में बताना क्या क्वेश्चन फंस रहा है कि नहीं, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, advertising agencies association of India के अध्यक्ष हाल ही में कौन चुने गए हैं? Who has been elected as the president of the Advertising Agencies Association of India? तो यह है प्रशांत कुमार। प्रशांत कुमार बने हैं advertising agencies association of India के हाल ही में अध्यक्ष। ये आप देख पा रहे हैं, ये है प्रशांत कुमार जी। दोस्तों group M India limited private limited के दक्षिण एशिया के सीईओ हैं प्रशांत कुमार। अब ये ट्रिपल ए आई के अध्यक्ष चुने गए हैं। दोस्तों इन्हें बहुत ज़्यादा अनुभव है, 25 साल का अनुभव है। इसके पहले ग्रुप एम में शामिल होने से पहले इन्होंने the Media Edge, the McCann Erickson, Pepsi, the Hindu, इन पदों पर इन्होंने कार्य किया है। याद रखिएगा, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछे जा सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में पहला सिलहट सिलचर महोत्सव कहां पर आयोजित हो रहा है? तो पहला सिलहट सिलचर महोत्सव असम राज्य में हाल ही में आयोजित हो रहा है। आपको रोचक बात मैं बताता हूं कि आज एसएससी में नागालैंड का एक प्रश्न आया था और मैंने कल ही पढ़ाया है, इसलिए ऐसा मत सोचो कि Current Affairs पहले पूछ रहा है, अभी का रिसेंट का पूछ रहा है, हो सकता है एक दो दिन पहले का पूछ ले, पता चले आपका 4 दिसंबर को पेपर है, 3 दिसंबर का करंट अफेयर पूछ ले, क्योंकि उनको तो बस उसी समय पेपर अपडेट करना होता है। इसलिए डेली फॉलो करो आप।
दोस्तों, भारत और बांग्लादेश के जो पड़ोसी क्षेत्र हैं, उनके बीच में सांस्कृतिक संबंध को जश्न मनाने के लिए अभी हाल ही में 2 दिसंबर को असम की बराक घाटी में ये महोत्सव शुरू हुआ है। और इस महोत्सव का आयोजन किसके द्वारा हो रहा है? इंडिया फाउंडेशन के द्वारा, केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के तत्वाधान में बांग्लादेश फॉर रीजनल स्टडीज के सहयोग से किया जा रहा है। इसका उद्देश्य है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में जो रिलेशन है उसको मजबूत करना और बढ़ावा देना। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया गया? तो राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया। कब मनाया गया? 2 दिसंबर को। दोस्तों 2 दिसंबर को मनाया जाता है कंप्यूटर लिटरेसी डे, ठीक है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस भी मनाया जाता है, ये भी आप याद रखना। और 1 दिसंबर को मनाया जाता है world AIDS day, world AIDS day मनाया जाता है। 7 नवंबर को नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया जाता है, नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे। 26 नवंबर को नेशनल लॉ डे और दूसरा एक और डे मनाया जाता है कॉन्स्टिट्यूशन डे, ठीक है, राष्ट्रीय विधि दिवस और संविधान दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को। अब सवाल उठता है कि नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे क्यों मनाया जाता है? तो मैं आपको लेके चलूंगा 2 और 3 दिसंबर 1984 में, जब भोपाल में गैस आपदा आई थी। 2 दिसंबर 1984 को हुआ क्या था, एक अमेरिकी कंपनी थी यूनियन कार्बाइड इंडिया लिमिटेड, उसके प्लांट से बहुत जहरीली गैस रिलीज हुई। इस गैस का नाम है मिथाइल आइसोसाइनाइड। गैस का रिसाव हुआ जिसकी वजह से भोपाल जो है एक बहुत बड़े चैम्बर में परिवर्तित हो गया। हवा में जहर घुल गई और 30 टन मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस रिसाव हुआ और लगभग 15,000 लोगों की मौत हुई। और बहुत सारे ऐसे काउंटिंग जिसे हम गिन ही नहीं सकते, जो उसका एडवर्स इफेक्ट आज भी देखने को मिल रहा है। अगला प्रश्न है, कुंबले सुंदर राव का हाल ही में निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो कुंबले सुंदर राव यक्षगान कलाकार थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है। ये हैं कुंबले सुंदर राव, यक्षगान कलाकार थे, यक्षगान का थेनकुथिट्टू शैली के प्रतिपादक थे। इसके अलावा प्रसिद्ध तला मडले कलाकार भी थे और डायलॉग डिलीवरी से इन्होंने अपना एक अलग पहचान बनाया था। दोस्तों यक्षगान मैं आपको बता देता हूं, यक्षगान खासकर कर्नाटक राज्य में फेमस है, लेकिन केरल के कुछ जिलों में भी डेवलप है और केरल के कासरगोड जिले में ये विकसित हुआ है। कभी-कभी इसे दूसरे नाम से भी जाना जाता है, इसे बोला जाता है आटा। दो और शैली है यक्षगान की, बडक थिट्टू और थेनकुथिट्टू।
दोस्तों, अभी आप लोगों ने कंतारा मूवी देखी होगी, तो कंतारा मूवी में कुछ इसी प्रकार से आपने वेशभूषा देखा था। अलग-अलग जगह का अलग-अलग कल्चर है, हमें सभी संस्कृतियों का सम्मान करना चाहिए, क्योंकि एक मानव होने के नाते हमारा सबसे पहला दायित्व तो है इंसानियत। तो हर एक धर्म, हर एक रिलीजन सभी अच्छे हैं, सभी बराबर हैं, और सभी धर्म में कुछ ना कुछ कुरीतियां भी हैं, उसे हम मिल करके भी हटाएंगे। चलिए आज का आखिरी प्रश्न है, नेत्रहीनों के लिए तीसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो नेत्रहीनों के लिए तीसरा विश्व कप टी ट्वेंटी विश्व कप भारत कर रहा है। मैंने आपको बताया था कि इसके ब्रांड एम्बेसडर युवराज सिंह बनाए गए हैं। तो भारत तीसरे टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कर रहा है। ये 5 से लेकर 17 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। देखिए इसका उद्घाटन 5 दिसंबर को ताऊ देवी लाल इंडोर स्टेडियम, जो कि गुरुग्राम हरियाणा में है, वहां पर शुरू होगा। बहुत सारे देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जैसे बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया। मेजबान देश भारत है। तो कैसा लगा आप लोगों को Current Affairs? अब Current Affairs की रसमलाई खाते हैं। 2022 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आइए डिस्कस करते हैं। 67 फिल्म फेयर पुरस्कार में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे प्राप्त हुआ है? तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड रणवीर सिंह को मिला। मिखाइल गोर्बाचेव का हाल ही में निधन हो गया। ये किस देश या फिर संघ के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो पूर्व सोवियत संघ के ये राष्ट्रपति थे। जेके ई कॉप मोबाइल application को किसने लॉन्च किया है? तो ये जम्मू कश्मीर पुलिस ने लॉन्च किया है वहां के नागरिकों की इमरजेंसी सेवा के लिए। किस देश की महारानी भारत की 3 दिन की यात्रा पर थी? तो नीदरलैंड की। दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक भारत के किस राज्य में खोला जाएगा? तो दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक जो है पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल में खोला जाएगा। अब 10 प्रश्न आ रहे हैं दोस्तों, रेडी हो जाओ, 10 पे 10 लाना है। भारत के वर्तमान रक्षा, रक्षा सचिव कौन है? तो यह है गिरिधर अरमाने। संयुक्त राष्ट्र का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो ये है न्यूयॉर्क में। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स पे देते जाइए। मैंने बहुत सारे लोगों का कमेंट रिप्लाई भी किया है, अगर आपने देखा होगा, ठीक है, बहुत सारे बच्चों का कमेंट रिप्लाई किया है। तो आप अपने डाउट मुझ तक पहुंचाएं, आपके अंदर किसी प्रकार की कोई दिक्कत होती है वो आप पहुंचाइए। आज मैंने बहुत सारे लोगों को रिप्लाई भी किया है, देखा होगा आपने। यूएनएससी में कितने सदस्य होते हैं? तो यूएनएससी में टोटल 15 सदस्य होते हैं। भारत की तरफ से सबसे पहली मिस यूनिवर्स कौन थी? तो ये थी सुष्मिता सेन। मानुषी छिल्लर किस वर्ष मिस वर्ल्ड बनी थी?
2017 में बनी थी। भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष हाल ही में बनी है पीटी उषा उड़नपरी। सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं सुजय लाल थाउसेन। भोपाल गैस कांड में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो ये था मिथाइल आइसोसाइनाइड। यक्षगान किस राज्य से संबंधित है? तो यक्षगान का संबंध कर्नाटक राज्य से है। बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है सौरभ गांगुली। दोस्तों 2 दिसंबर के Current Affairs का यहाँ पर रिवीजन करेंगे। आज ही ये एसएससी में क्वेश्चन पूछा गया, आज ही मैंने कमेंट में पढ़ा था, सर आपने पहला प्रश्न दिया, ये आज ही पूछा गया। मैंने कल पढ़ाया था कि ये 10 दिन तक चलता है, ये शायद प्रश्न आया था, किसी बच्चे ने कमेंट किया तो मैंने पढ़ा। हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में शुरू हुआ? नागालैंड। 1 दिसंबर से लेकर 10 दिसंबर तक चलता है। भारत में मातृ मृत्यु दर 2018 से 20 में कितनी हो गई है? भारत ने अच्छा अचीवमेंट किया, 97 हुई है। सेबी ने किसे बीएसई का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है? सुंदर रमन राममूर्ति को। फोर्ब्स की अमीरों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है गौतम अडानी। बीएसएफ का 58 नंबर का स्थापना दिवस कब मनाया गया? 1 दिसंबर को। जियांग जेमिन किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो ये चाइना के पूर्व राष्ट्रपति थे। भारत और किस देश के बीच में आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता 29 दिसंबर से लागू होगा, हो चुका है? ऑस्ट्रेलिया। पुरुषों के फुटबॉल विश्व कप में पहली महिला रेफरी कौन बनी थी? तो she is Stephanie Frappart. UP की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी है? And she is Lakshmi Singh. विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड एड्स डे 1 दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को एड्स डे मनाया जाता है। आज का सवाल Current Affairs यहां से खत्म होता है। दिसंबर के महीने के लिए यूएनएससी की अध्यक्षता किस देश ने ग्रहण की है? कमेंट बॉक्स पे उत्तर दीजिए। अब जीके का पिटारा खुलेगा, स्टैटिक जीके का पिटारा। तो ये रहा, आज हम वर्ल्ड ज्योग्राफी का पहला टॉपिक ले रहे हैं। वर्ल्ड में कॉन्टिनेंट्स की संख्या कितनी है? तो वर्ल्ड में there are 7 continents in the world. सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन है? ये क्वेश्चन एसएससी ने पूछा है, ये क्वेश्चन पूछा है एसएससी ने। तो एशिया सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। इसमें से कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसका एरिया सबसे कम है? तो सबसे कम एरिया ऑस्ट्रेलिया का है। किस कॉन्टिनेंट को श्वेत महाद्वीप, व्हाइट कॉन्टिनेंट कहा, कहा जाता है? This is Antarctica because it is totally covered by the snow.
किस कॉन्टिनेंट को प्रायद्वीपीय कॉन्टिनेंट, सो प्रायद्वीपीय कॉन्टिनेंट मतलब पेनिसुलर, पेनिसुलर को कहते हैं जो पानी से तीन ओर से घिरा हुआ हो, भारत का दक्षिणी भाग भी है, तो that is Europe. Important question, आप देखिए यूरोप को तो इस प्रकार से पानी से तीन ओर से घिरा हुआ है। निम्नलिखित में किस कॉन्टिनेंट को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है, यानी continents of continent, that is Asia, क्योंकि बहुत सारे बड़े-बड़े देश एशिया में ही आते हैं। कौन सा एक आइलैंड कॉन्टिनेंट कहा जाता है? आइलैंड उसे कहते हैं जो पूरी तरीके से चारों तरफ से समुद्र पानी से घिरा हुआ है, एंड that is Australia. इसमें से कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसका काफी बड़ा भाग वर्षा की कम मात्रा को, अ, प्राप्त करता है, इसे प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है, वर्षा नहीं होती है, and that is Australia. Australia के इस हिस्से में बिल्कुल से पूरा डेजर्टेड एरिया है ऑस्ट्रेलिया का ये वाला हिस्सा। कौन सा कॉन्टिनेंट है जिसे नई दुनिया के नाम से जाना जाता है, and it is North America. किस कॉन्टिनेंट को मानव घर कहा जाता है, यानी यहाँ पर बहुत सारी पूरी पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगी, and that is Asia. Asia is so favourable and suitable for the world's population. किस कॉन्टिनेंट को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है, एंड that is Antarctica. यहाँ पर आपको बहुत सारे रिसर्च सेंटर्स मिलेंगे, हर एक देश स्थापित किया है, यहाँ पर कोई रहता तो है नहीं। किस कॉन्टिनेंट को अंध महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, एंड that is Africa. किस कॉन्टिनेंट को विकास की अधिक संभावनाओं के विद्यमानताओं के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है, तो that is Africa. Africa में बहुत ज्यादा, अ, रिसोर्सेज हैं। किस कॉन्टिनेंट को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है, जहां पे बर्ड्स पाए जाते हैं, that is South America. आप पता है आपको दुनिया का सारा जंगल यहीं पे मिलेगा। कौन सा कॉन्टिनेंट है जो एक दूसरे का मिरर इमेज है, तो एक दूसरे का जो मिरर इमेज है that is South America and Africa. आप साउथ अमेरिका और अफ्रीका को देखोगे तो ये मिल जाएंगे। किस कॉन्टिनेंट की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है, तो एस शेप्ड है, that is Antarctica. ऑस्ट्रे-, अंटार्कटिका को देखेंगे तो इस प्रकार से एस शेप का देखने को मिलेगा। किस कॉन्टिनेंट का विस्तार उत्तर में, दक्षिण में, पूर्व में, पश्चिम में सभी जगह है, and that is Africa. Most important question, आपको सारी जगह देखने को मिलेगा। कौन सा कॉन्टिनेंट है जहां पे पूरी तरीके से हिम आच्छादित है, मतलब बहुत ज्यादा बर्फ से ढका हुआ है, अंटार्कटिका। किस कॉन्टिनेंट से होकर कर्क रेखा, विषुवत रेखा, मकर रेखा। तो कैसा लगा आप लोगों को स्टैटिक जीके का पिटारा, जरूर कमेंट बॉक्स में बताना। आपका सेशन यहाँ पे खत्म होता है और इसकी पीडीएफ आप, अ, यहाँ से टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हो। Crazy GkTrick application पे हमने बहुत सारे आपके लिए course लाए हैं, आप उस course पे एनरोल कर सकते हो। Use code Raja Gupta crazy GkTrick।
R G C G T code use करके आप बहुत सारा इसमें डिस्काउंट पा सकते हो। And MP Patwari course we have launched that course for you because 7000 vacancies now it has been notified, 7000 vacancy आ रही है। You can also download the Root application. I teach science on that application और बहुत सारे हमारे टीचर्स हैं जो अलग-अलग बैचेस को लेते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर, फेसबुक पर for regular update. And don't forget to subscribe and press the like button and share button और घंटी वाला बटन जरूर दबाना ताकि आपको हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब चलने का समय हो गया है। जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।